Hi guys, welcome to Dayal Academy. इस वीडियो में हम Internal Assessment का step by step procedure discuss करने वाले हैं। ये video school of open learning के स्टूडेंट्स जो फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत यूजफुल होने वाली है। आप जानते हैं ये पोर्टल है जहां पर आप Internal Assessment देने वाले हैं और ये हेल्प फाइल है जो आपके कॉलेज और यूनिवर्सिटी ने रिलीज की है। तो आइए हम इसे समझते हैं, इसमें जो इंस्ट्रक्शंस हैं उन्हें डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो पिछली वीडियो में मैंने बताई थी कि आपका जो Internal Assessment का पोर्टल है उसमें फ़िलहाल अभी कमिंग सून लिखा आ रहा है, लेकिन कुछ टाइम बाद वो पेज कुछ ऐसा दिखेगा। तो आप लॉगिन करेंगे अपनी डिटेल्स डालकर। क्या डिटेल्स डालेंगे? पहले बॉक्स में आप लिखेंगे अपना रोल नंबर। फॉर एग्जांपल अगर किसी का रोल नंबर है 22-1-01- आगे जो भी डिजिट्स हैं यहाँ पर डालेंगे अपना रोल नंबर। सेकंड बॉक्स में आप डालेंगे अपना बार कोड। फॉर एग्जांपल आपका बार कोड हो सकता है डबल टू जीरो वन, उसके बाद जीरो जीरो और बाकी के जो डिजिट्स हैं यहाँ पर एंटर करेंगे। ध्यान दीजिएगा, थर्ड बॉक्स एक सिक्योरिटी चेक के लिए बनाया गया है। यहाँ पर एक छोटी सी पजल होगी या यूं कहें तो कैलकुलेशन आपको करनी होगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा है add numbers eight plus five, eight plus five होता है थर्टीन, तो इस केस में यहाँ पर हम लिखेंगे थर्टीन। ध्यान दें कि जब आप लॉगिन करेंगे यहाँ पर जो नंबर्स लिखे जाएंगे आप उनका सम करेंगे और यहाँ पर वो वैल्यू लिखेंगे और लास्ट में आप क्लिक करेंगे लॉगिन पर। ये जो ब्लू बटन नीचे दिया गया है इसे आप प्रेस करेंगे। उसके बाद आपकी स्क्रीन कुछ ऐसे दिखेगी। ये है वो स्क्रीन जो स्टूडेंट्स देखना चाहते हैं कि कैसा इंटरफेस होगा, उसमें क्या क्या ऑप्शंस होंगी, क्वेश्चन कैसे डिस्प्ले होगा, कितने क्वेश्चंस होंगे, हमें आंसर कैसे सेलेक्ट करना होगा, कैसे सबमिट करना होगा। तो इन सभी क्वेश्चंस का आंसर आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर इन्होंने एग्जाम्पल लिया है बीए ऑनर्स इंग्लिश, लेकिन आप डेट शीट फॉलो करेंगे अपने कोर्स की, उसमें जो डेट मेंशन है, जो टाइम मेंशन है, आप उन्हें स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे। तो इतना आप अब तक जान चुके हैं that this exam is MCQ based, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करने वाले हैं। Select any one correct answer from the given options. Question display किया जाएगा, उसके नीचे ऑप्शंस होंगी, जो करेक्ट आंसर है आप उसे सेलेक्ट करेंगे। यानी किसी भी क्वेश्चन का आंसर अगर आपने सबमिट कर दिया है then your answer is saved automatically.
सबमिट करने के बाद आपका आंसर ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है and you can change your answer any time during the examination. यानी एग्जामिनेशन का जो टाइम है, आपके Internal Assessment के जो टाइमिंग्स हैं, उसके दौरान अगर आप उस क्वेश्चन को दोबारा विजिट करते हैं, रीचेक करते हैं और अगर आपको लगता है कि जो ऑप्शन आपने पहले सेलेक्ट किया था वो नहीं होना चाहिए, कोई और ऑप्शन होना चाहिए, तो ये चेंजेस आप with in the examination time कर सकते हैं। उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट चीज, point number 3, you can move to any question using question navigation bar. नीचे दिखाया जाएगा अभी आपको on the top of the question, यानी जब भी क्वेश्चन डिस्प्ले होगा उसके नीचे ऑप्शंस होंगी, आप जस्ट अभी देखेंगे विद इन 30 सेकेंड्स। उसके ऊपर एक नेविगेशन बार होगा जहां पर आप किसी भी क्वेश्चन को रैंडमली व्यू कर सकते हैं, उसे अटेम्प्ट कर सकते हैं और जो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर लेंगे उसका जो नंबर है वो ग्रीन कलर में हो जाएगा। इससे आपको पता लगेगा कि आपने कौन-कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है और कौन-कौन सा क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट नहीं किया है। और once your examination time is over, your examination will end automatically. ये इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे गिवन हैं। उसके बाद हम स्क्रीन का राइट हैंड साइड देखेंगे। यहाँ पे ध्यान दीजिए, ऊपर आपकी डिटेल्स मेंशन होंगी। फॉर एग्जांपल आपका नाम मेंशन होगा, आपका S O L roll number mention होगा और आपका एग्जामिनेशन रोल नंबर भी यहाँ पर मेंशन होगा। यहाँ पर ऑप्शन आता है लॉग आउट का, लेकिन ऑब्वियसली आप पूरा एग्जाम, पूरा Internal Assessment अटेम्प्ट करेंगे। और Internal Assessment को स्टार्ट कैसे करेंगे ये देखिए, इस पोर्टल पर लॉगिन करने के बाद आपको अपने सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे नजर आएंगे। ये देखिए, ये सब्जेक्ट्स के नाम हैं, ये उन सब्जेक्ट का कोड है जिसे हम बोलते हैं यूनिक पेपर कोड यानी यूपीसी, और साथ में उनके डेट और टाइमिंग्स मेंशन होंगे, यानी किस तारीख को, किस डेट को और कितने बजे आपको उस सब्जेक्ट का Internal Assessment देना है। और right in front of that exam, मान लीजिए 20 तारीख को जिन स्टूडेंट्स का Internal Assessment है, तो जो एग्जाम 20 तारीख के लिए लिस्टेड है उसके सामने एक बटन यहाँ पे शो करेगा, आप उसे क्लिक करेंगे टू स्टार्ट योर एग्जाम। तो मैं दोबारा बता दूं, ये हमारी लॉगिन स्क्रीन है जहां पर आप अपना रोल नंबर, बार कोड और यहाँ पे जो नंबर्स होंगे उन्हें ऐड करके लिखेंगे। उसके बाद आप क्लिक करेंगे लॉगिन पर और नेक्स्ट स्क्रीन जो आपकी आने वाली है उसमें आपके सारे सब्जेक्ट्स मेंशन होंगे और जिस दिन, जिस समय आप Internal Assessment के लिए अपीयर होंगे उस सब्जेक्ट के आगे आपको क्लिक करना होगा यहाँ पर Internal Assessment स्टार्ट करने के लिए। जैसे ही आप Internal Assessment को स्टार्ट करेंगे आपकी स्क्रीन कुछ ऐसे दिखेगी और यहाँ देखिए क्या क्या डिटेल्स गिवन है। सबसे ऊपर आपका सब्जेक्ट का नाम होगा, उसका यूनिक पेपर कोड मेंशन होगा। उसके बाद टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपको अटेम्प्ट करने हैं वो यहाँ पर नेविगेशन बार में लिस्टेड होंगे। और इस एग्जाम्पल में यहाँ पर दिखाया गया है ग्रुप ए में 15 क्वेश्चंस हैं और ग्रुप बी में 20 क्वेश्चंस हैं, तो कुल मिला के 15 और 20 मेक्स इट 35, तभी टोटल क्वेश्चंस यहाँ पर 35 लिखे गए हैं। इस स्क्रीन से आपको फेमिलियर होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यही वो स्क्रीन है जहाँ पर आप आंसर सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर राइट हैंड साइड पे आप देखेंगे एग्जामिनेशन टाइमर होगा, यानी एग्जामिनेशन एंड होने को कितना टाइम रह गया है इस पर भी आपकी नज़र होनी चाहिए। तो अब हम बात करेंगे कि आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना कैसे शुरू करेंगे। Now by default आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन डिस्प्ले किया जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन लिखा होगा जहाँ पर लिखा है सैंपल क्वेश्चन और उसके नीचे चार ऑप्शंस होंगे, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे। जिन स्टूडेंट्स के पास ये सब्जेक्ट है वे जानते हैं कि इस टॉपिक पर हमारे चैनल पर वीडियो ऑलरेडी बन चुकी है और वीडियोस भी बनती रहेंगी। यहाँ पर ऑप्शंस हैं Mrs Bennet, Jane Bennet, Mister Bingley और मिस्टर कॉलिंस। जोन सा ऑप्शन आपको करेक्ट लगता है आप उसे चूज कीजिए और उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करें जहाँ लिखा गया है answer submit for question number one. ये बहुत सिमिलर चीज़ है जो स्टूडेंट्स जो ऑनलाइन एग्जाम दिया करते थे, आप जानते हैं कोरोना के टाइम पर एग्जाम्स ऑनलाइन हुए थे। उस समय कुछ स्टूडेंट्स क्या करते थे कि जो उन्हें करने को बोला जाता था उतना कर देते थे, लेकिन लास्ट में सबमिट पर क्लिक नहीं करते थे। ऐसा कुछ स्टूडेंट्स के साथ हुआ। तो मैं रिपीट करना चाहूँगा, यहाँ पर क्लियरली लिखा है कि ये आपका क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के जो आंसर्स हैं वो यहाँ पर गिवन है। ऑब्वियसली आप करेक्ट आंसर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर साफ-साफ लिखा है click here to submit your answer, यानी ये जो येलो कलर का बार है इसे आप क्लिक करेंगे अपने आंसर को सबमिट करने के लिए। तो ये आपने अटेम्प्ट कर दिया पहला क्वेश्चन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने के लिए आप क्लिक करेंगे नेक्स्ट पर, जो यहाँ पर ग्रीन बटन में शो करेगा। सेम प्रोसीजर आप सेकंड क्वेश्चन के लिए अपनाएँगे, लेकिन एक बात आपको जान लेनी है कि जब आप आंसर सबमिट करेंगे उसके बाद ये मैसेज लिखा आएगा आंसर अपडेटेड सक्सेसफुली, और उसी समय क्वेश्चन नंबर वन इस नेविगेशन बार में हो जाएगा ग्रीन कलर का, यानी just by looking at a glance आपको पता लग जाएगा कि आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर दिए हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट किए हैं और अभी कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने बाकी हैं। तो जैसा आप देख सकते हैं इस नेविगेशन बार में सारे क्वेश्चंस क्वेश्चन नंबर वन को छोड़ के व्हाइट कलर में है, दैट मींस ये अटेम्प्ट करने अभी बाकी हैं।
Question number two grey colour में है, दैट मींस वो क्वेश्चन डिस्प्ले किया गया है स्क्रीन पर, आप इसे अटेम्प्ट करने वाले हैं। और क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर ग्रीन कलर में है, दैट मींस इसे आप अटेम्प्ट कर चुके हैं। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर टू को अटेम्प्ट करने के बाद, यानी कि करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करके और यहाँ पर क्लिक करके आप जा सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, या अगर आप पिछला क्वेश्चन दोबारा रीचेक करना चाहते हैं तो आप क्लिक कर सकते हैं प्रीवियस टैब पर। अब इसके बाद आपकी एक क्वेरी होने वाली है जो मैं यहीं पर आंसर कर देना चाहूंगा। ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है गाइस कि आपने क्वेश्चन नंबर वन अटेम्प्ट किया, क्वेश्चन नंबर टू भी अटेम्प्ट कर दिया और सडनली क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ने के बाद आपको लगा कि इसके बारे में मुझे थोड़ा और सोचना पड़ेगा, यानी आप श्योर नहीं हैं। अब आपके पास दो ऑप्शंस हैं। अगर आप क्वेश्चन नंबर थ्री फिलहाल आंसर नहीं करते हैं तो वह अनआंसर्ड रहेगा, यानी कि रिमेनिंग के जो क्वेश्चंस हैं जो आपको हंड्रेड परसेंट आते हैं आप उन्हें अटेम्प्ट करें और लास्ट में इस नेविगेशन बार में देखते हुए कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट नहीं किए हैं, डायरेक्टली उस क्वेश्चन पर जाएं, उसे आंसर करें। ये पहला तरीका है। ऑब्वियसली जो क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट कर दिए होंगे वो ग्रीन कलर में होंगे, जो आपने अटेम्प्ट नहीं किए होंगे वो ऐसे शो करेगा। फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर 17, तो लास्ट में सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के बाद जो आपको आते हैं आप उन क्वेश्चंस पे विजिट करें जो आपने अभी अटेम्प्ट नहीं किए हैं। Second way can be, for example question number one आपने अटेम्प्ट किया, क्वेश्चन नंबर टू आपने अटेम्प्ट कर दिया, क्वेश्चन नंबर थ्री में आप श्योर नहीं हैं कि आंसर क्या होना चाहिए। तो अब अगर आप चाहें तो क्वेश्चन नंबर थ्री के जो ऑप्शंस हैं उसमें जो आपको लगता है आंसर होना चाहिए वो आप चाहें तो सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा जब आप दोबारा विजिट करेंगे तो आपको ढूंढना पड़ेगा कि कौन सा क्वेश्चन आपको रीचेक करना है। यानी कहने का मतलब है जो क्वेश्चन आपको अच्छे से नहीं आता है, जिस पर आप और विचार करना चाहेंगे, उस क्वेश्चन का आंसर सेलेक्ट करके अगर आप सबमिट पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर वो क्वेश्चन ग्रीन कलर में आ जाएगा और लास्ट में ढूंढने के लिए आपको आगे पीछे करना पड़ेगा। तो इन दोनों मेथड्स में से कौन सा मेथड आप अपनाना चाहते हैं ये मैं आप पर छोड़ूंगा, because all it takes is a click. अगर फिलहाल आप क्वेश्चन नंबर टू पर हैं, आप अटेम्प्ट करते हैं, तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन देखने के लिए आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना पड़ेगा। बिना क्लिक किए नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर विजिबल नहीं होगा। सो दैट मींस जो क्वेश्चंस आपको आते हैं, अगर सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के बाद आप रिमेनिंग क्वेश्चंस पर क्लिक करते हैं, डायरेक्टली वो क्वेश्चन खुल जाने चाहिए वन बाय वन। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर 18 आपने छोड़ दिया, 21 आपने छोड़ दिया और 27 आपने छोड़ दिया, इसके अलावा सारे क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट कर लिए, तो इस नेविगेशन बार में सारे क्वेश्चंस ग्रीन कलर के हो जाएंगे एक्सेप्ट फॉर these three. तो उस केस में आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर क्लिक करें, क्वेश्चन नंबर 18 यहाँ पर दिखाया जाएगा, उस पर विचार करें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए, उसे सेलेक्ट करें, यहाँ पर क्लिक करें, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 पे आए जो आपने अटेम्प्ट नहीं किया है और सेम प्रोसीजर दोबारा अपनाएं। सो आई थिंक स्टूडेंट्स ये बहुत इजी है। ये आपकी लॉगिन स्क्रीन है, इसके बारे में मैंने आपको बताया है। लॉगिन करने के बाद ये स्क्रीन कुछ ऐसी दिखेगी जहां पर सारे सब्जेक्ट्स, जहां पर आपके सारे सब्जेक्ट्स ऐसे नज़र आएंगे, उनकी डेट और टाइमिंग्स नज़र आएंगे। प्लीज़ मेक श्योर आप एग्जामिनेशन स्टार्ट होने से आधा घंटा पहले लॉगिन कर लेते हैं। Internal Assessment स्टार्ट करने के लिए आप क्लिक करेंगे यहाँ पर, उसके बाद आपकी स्क्रीन दिखने वाली है ऐसे। आपका ध्यान रहना चाहिए एग्जामिनेशन टाइमर पर भी कि कितना टाइम रह गया है और कितने क्वेश्चंस अभी अटेम्प्ट करने बाकी हैं। और जब भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे उसका सही आंसर सेलेक्ट करें, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करें, उसके बाद नेक्स्ट पर जाएं। और जस्ट इन केस अगर आप कोई क्वेश्चन लास्ट में रिव्यू के लिए छोड़ना चाहते हैं तो वो आपकी मर्जी है। अगर आप साथ ही साथ उसे अटेम्प्ट करना चाहते हैं कि मुझे लगता है कि मुझे ये क्वेश्चन नहीं आता लेकिन मेरे ख्याल से शायद इसका आंसर ये होना चाहिए, अगर आप वो करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। और once you submit the answer आपकी स्क्रीन पे ये मैसेज आना चाहिए आंसर अपडेटेड सक्सेसफुली। और जो क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट किए हैं, अगर रिवीजन करते वक्त आपको लगता है कि उसका आंसर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप any time during the examination उसे चेंज भी कर सकते हैं। जब आपका एग्जामिनेशन टाइम ओवर हो जाएगा तो आपका एग्जामिनेशन ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगा, इट विल एंड ऑटोमेटिकली। तो ये था guys step by step procedure internal assessment का। आप सभी से रिक्वेस्ट है इस पर दोबारा गौर करें। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो वीडियो को रिवाइंड करके देखें, और फिर भी अगर किसी का कोई क्वेश्चन हो then please feel free to write in the comment section. Alright guys, that is it for this video. If you like the video, please share it with your friends and subscribe to our channel, and I wish you guys all the best for your exams.